हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से green power, Orient green power के बारे में, जो कि लोअर सर्किट के आसपास फंसता हुआ नजर आया। ऊपर के लेवल से अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है। एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा था। अगर रिसेंट टाइम में देखें तो एक रुपये नब्बे पैसे के आसपास स्टॉक चल रहा था और वहाँ से इसने जो हाई लगाए आप देखेंगे अट्ठाईस रुपये के आसपास के इसने हाई लगाए हैं। तो एक मल्टी बैगर स्टॉक बिल्कुल रहा है और इस टाइप का रनअप इसका रहा है। ये मंथली चार्ट आप देख रहे हैं तो अट्ठाईस रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास स्टॉक पहुंचा था और वहाँ से आप देखिए नौ रुपये के आसपास स्टॉक जो है काम करता हुआ नजर आ रहा है। अच्छा खासा करेक्शन इसके अंदर हो चुका है। तो क्या इतना चीप होने के बाद लेना चाहिए, तो कहाँ पर सपोर्ट बनता है, कहाँ रजिस्टेंस फेस कर रहा है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो मंथली चार्ट पर सबसे पहले देखिए जो आरएसआई है वो 54 के आसपास की है। यहाँ पर आरएसआई देखिए इसने 60 को क्रॉस किया था, तब इसके अंदर एक अच्छा मोमेंटम जनरेट हुआ था, स्टॉक एकदम से ही ऊपर जाता हुआ नजर आया। अभी आरएसआई थोड़ी सी वीक पड़ती हुई नजर आ रही है, तो 60 से नीचे है। जब 50 60 को क्रॉस करेगी तो फिर से इसके अंदर मोमेंटम बन सकता है। यहाँ पर देखिए स्टॉक यहाँ तक जरूर गया और एक अच्छा खासा जो इसका रजिस्टेंस लेवल था उसके आस आसपास ही जाकर फिर से रिजेक्ट होता हुआ नजर आया और पहले भी इन्हीं लेवल्स के आसपास स्टॉक गया था और वहीं से जो है रिजेक्ट होता हुआ नजर आया था। तो यहाँ पर जो देखने वाली बात है कि जो स्टॉक है इस टाइप से यहाँ पर इसका बेस बना हुआ था। पहले अगर आप देखेंगे यहाँ पर एक बेस इसने बनाया था अच्छा खासा और इसी लाइन को अगर आगे, आगे एक्सटेंड करें तो यहाँ तक स्टॉक बिल्कुल जो है आते समय सपोर्ट लिया था, उसको भी इसने ब्रेक कर दिया। तो ये जो लाइन थी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन थी, ये लाइन इंपॉर्टेंट थी क्योंकि रेजिस्टेंस जो लॉन्ग टर्म के होते हैं अगर इसको ब्रेक करता तो स्टॉक काफ़ी ऊपर जा सकता था। नीचे आते समय इसको इस लाइन के ऊपर बिल्कुल सपोर्ट लेना चाहिए था, उसको भी इसने ब्रेक किया। उसके बाद देखिए यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आ जरूर रहा है, बट यहाँ पर देखते हैं कि किस टाइप का सपोर्ट ये है। तो यहाँ पर देखिए वीकली चार्ट पे कुछ लाइन्स हमने इस टाइप से ड्रॉ कर रखी हैं, बट आप देखेंगे कि यहाँ पर जो सपोर्ट है उसके आसपास ही बिल्कुल स्टॉक जो है इस टाइम बना हुआ है। अगर इस लाइन को ये स्टॉक जो है ब्रेक करता है तो काफ़ी वीक हो सकता है। और आप देखेंगे जो क्लोजिंग है बिल्कुल इस सपोर्ट लाइन के आसपास होती हुई नजर आई है, जो आपका वीकली चार्ट है। तो वीकली चार्ट पे इसके ऊपर सपोर्ट बनी है। अगर इसका हम लो देखें तो आप लो देखेंगे आठ रुपये पच्चीस पैसे का है, बट क्लोजिंग जो है आठ रुपये पचानवे पैसे के आसपास हुई है इस कैंडल की। तो मतलब इस लाइन के जस्ट ऊपर क्लोजिंग होती हुई नजर आई है। अगर इस लाइन के नीचे की क्लोजिंग आती है तो वीक होता हुआ नजर आएगा, स्टॉक काफ़ी डिप हो सकता है यहाँ के लेवल से भी। तो आप देखेंगे ऊपर के लेवल से स्टॉक इस टाइप से आता है, फिर बाउंस करता है। जो बाउंस करने का जो लेवल देखिए यहाँ पर जो बाउंस करने का लेवल था पहले का वो नौ रुपये पचानवे पैसे के आसपास था और यहाँ पर देखिए नौ रुपये पचानवे पैसे से ही फिर इसने अगली कैंडल बनाई और बाउंस बैक किया, जो कि बनते थे लेवल पंद्रह रुपये सत्तर पैसे। अब यहाँ पर जो पहले का बाउंस का लेवल था नौ रुपये पचानवे पैसे, स्टॉक उससे भी नीचे आ चुका है आठ रुपये पचानवे पैसे के आसपास, यानी जो पहला सपोर्ट लेवल था यहाँ से इसने बाउंस किया था उसको भी इसने ब्रेक कर दिया है। तो आने वाले टाइम में ये वाला जो लेवल है यानी नौ रुपये पचानवे पैसे, ये अच्छा खासा अब रजिस्टेंस की तरह इसके लिए काम करने वाला है। तो वीकली चार्ट पर देखिए 42 के आसपास की आरएसआई है, 60 से काफ़ी कम है। जैसे मैंने बताया यहाँ पर भी 60 को इसने क्रॉस किया था तो इसके अंदर मोमेंटम बनता हुआ नजर आया था, बट स्टॉक के अंदर आरएसआई जो है वीकली चार्ट पे 42 की है, यानी मंथली पे भी कम है और वीकली पे भी कम है। तो हम देखते हैं अब डेली चार्ट को। तो डेली चार्ट पे देखिए सिर्फ 37 की आरएसआई है, यहाँ पर हमें चाहिए 50 की आरएसआई।
एक मल्टी बैगर स्टॉक के लिए। तो यहाँ पर भी जो आर एस आई है काफ़ी कम है। तो आप देखेंगे टोटली स्टॉक जो है इस टाइम डाउन ट्रेंड के अंदर है, कहीं पर भी आपको ट्रेंड चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। तो इसके अंदर अभी हमें अवॉइड करके चलना है, क्योंकि इसका इमीडिएट जो सपोर्ट है, रेजिस्टेंस है, वो अब नौ रुपये पचानवे पैसे के आसपास का रहेगा। यहाँ पर इसने पहले यहाँ पर बाउंस बैक किया था और यहाँ पर भी देखेंगे आने के बाद इसने थोड़ा सा यहाँ पर सपोर्ट लेने की ट्राई की थी, बट उसको जैसे ही ब्रेक किया तो यहाँ पर स्टॉक काफ़ी नीचे जाता हुआ नजर आया। अब नीचे के लेवल आठ रुपये पच्चीस पैसे पे आपको नजर रखनी है। अगर आठ रुपये पच्चीस पैसे को ब्रेक करता है तो स्टॉक और ज़्यादा वीक हो सकता है। और पहला जो लेवल रहेगा आठ रुपये अस्सी पैसे का है, यानी यहाँ पर जो है इस लेवल को अगर लाइन को ब्रेक करके नीचे बनना स्टार्ट हो जाता है आठ रुपये अस्सी पैसे से, तो स्टॉक आठ रुपये पच्चीस पैसे को फिर टेस्ट कर सकता है और इवन साढ़े सात रुपये तक भी जाता हुआ नजर आ सकता है अगर आठ रुपये अस्सी पैसे के नीचे की क्लोजिंग आती है तो। अगर नौ रुपये के ऊपर की क्लोजिंग देता है तो स्टॉक जो है फिर से दस रुपये के आसपास मूव कर सकता है, बट दस रुपये के ऊपर थोड़ा सा ये रेजिस्टेंस फेस करेगा। अगर इसको क्रॉस कर देता है तो स्टॉक अगेन पंद्रह रुपये के लेवल तक पहुंच सकता है, बट इमीडिएट रेजिस्टेंस है, इसीलिए इसको थोड़ा सा भी स्टेबल होने के लिए टाइम देना चाहिए, क्योंकि नौ रुपये के ऊपर की क्लोजिंग आती है तो सिर्फ दस रुपये तक स्टॉक है जा सकता है, बट अगेन रेजिस्टेंस है तो हो सकता है वहाँ से रिजेक्ट होता हुआ फिर नीचे आता हुआ नजर आए। तो एक लेवल के ऊपर जब स्टेबल होना स्टार्ट हो उसके बाद ही आपको इसके अंदर कोई फ्रेश बाय या एवरेज करनी है, बट इसको ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कंसिडर करना है, कोई इन्वेस्टमेंट का नजरिया इसमें नहीं बनता है। आपको ट्रेडिंग भी करनी है तो स्टॉप लॉस लगा के ही करनी है, अदरवाइज आप इसके अंदर स्टक होते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी वीक हो चुका है और सेंटीमेंट वीक है और हो सकता है यहाँ से भी स्टॉक थोड़ा सा साढ़े सात रुपये तक के लेवल्स दिखाए। तो आठ रुपये अस्सी पैसे पे नजर रखिए, आठ रुपये अस्सी पैसे को ब्रेक करता है तो स्टॉक आठ पच्चीस और इवन साढ़े सात के लेवल दिखा सकता है। अगर नौ रुपये के ऊपर की क्लोजिंग बनी रहती है तो स्टॉक दस रुपये तक जाता हुआ नजर आ सकता है। तो अभी जो स्ट्रेंथ है वो तीनों ही टाइम फ्रेम पे कम है, डेली, वीकली और मंथली, तो थोड़ा सा इसे इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल रिजेक्ट किया जाएगा और कोई रिकमेंडेशन इसकी इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। आप ट्रेडिंग कर सकते हैं स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के। थैंक यू, धन्यवाद।